Class IX Hindi, Sant Kabirdas. Kabirdas के जन्म और मृत्यु के बारे में अनेक किंवदंतियाँ प्रचलित हैं। कहा जाता है कि सन तेरह सौ अट्ठानवे में काशी में उनका जन्म हुआ और सन 1518 के आसपास मगहर में देहांत। कबीर ने विधिवत शिक्षा नहीं पाई थी, परंतु सत्संग, पर्यटन तथा अनुभव से उन्होंने ज्ञान प्राप्त किया था। भक्तिकालीन निर्गुण संत परंपरा के प्रमुख कवि कबीर की रचनाएँ मुख्यतः कबीर ग्रंथावली में संग्रहित है, किंतु कबीर पंथ में उनकी रचनाओं का संग्रह बीजक ही प्रमाणिक माना जाता है। कुछ रचनाएँ गुरु ग्रंथ साहिब में भी संकलित है। कबीर अत्यंत उदार, निर्भय तथा सदगृहस्थ संत थे। राम और रहीम की एकता में विश्वास रखने वाले कबीर ने ईश्वर के नाम पर चलने वाले हर तरह के पाखंड, भेदभाव और कर्मकांड का खंडन किया। उन्होंने अपने काव्य में धार्मिक और सामाजिक भेदभाव से मुक्त मनुष्य की कल्पना की। ईश्वर प्रेम, ज्ञान तथा वैराग्य, गुरु भक्ति, सत्संग और साधु महिमा के साथ आत्मबोध और जगत बोध की अभिव्यक्ति उनके काव्य में हुई है। कबीर की भाषा की सहजता ही उनके काव्यात्मकता की शक्ति है। जन भाषा के निकट होने के कारण उनकी काव्य भाषा में दार्शनिक चिंतन को सरल ढंग से व्यक्त करने की शक्ति है। यहाँ संकलित साखियों में प्रेम का महत्व, संत के लक्षण, ज्ञान की महिमा, बाह्य आडंबरों का विरोध आदि भावों का उल्लेख हुआ है। साखियाँ। पहली साखी, Mansrover सुभर जल, हंसा केली कराही, मुक्ता फल मुक्ता चुके, अब उड़ी अनंत न जाही। Mansrover हिमालय पर स्थित एक पवित्र सरोवर। यहाँ पे Mansrover का अर्थ कवि ने पवित्र मन से भी लिया है। सुभर अच्छी तरह भरा हुआ, लबालब भरा हुआ। हंसा अर्थात हंस, और यहाँ पे कवि ने हंसा का अर्थ एक साधक, एक भक्त के रूप में भी लिया है।
केली अर्थात क्रीड़ा, खेल। मुक्ताफल, मुक्ताफल अर्थात मोती और मुक्ता यानी कि मुक्त होकर, आजाद होकर, फ्री, मुक्ता। अनंत, अनंत अर्थात और कहीं, अनंत अर्थात और कहीं, अन्यत्र। Mansrover सुभर जल अर्थात Mansrover के लबालब भरे जल। Mansrover सुभर जल, सुभर मतलब लबालब भरा हुआ, भरपूर जल से भरा हुआ है Mansrover. हंसा केली कराही, और उस लबालब भरे हुए जल में हंस खेल रहे हैं। केली अर्थात क्रीड़ा, क्रीड़ा अर्थात खेल। हंस उस जल में, Mansrover में, जो Mansrover लबालब भरा हुआ है उसमें हंस खेल रहे हैं। मुक्ता फल मुक्ता झुके, वे मुक्त भाव से, मुक्ता फल मोती और मुक्ता आजाद, वो मुक्त भाव से सरोवर में मोती चुग रहे हैं। वे आजाद होकर, बेफिक्र होकर सरोवर में मोती चुग रहे हैं। अब उड़ी अनंत न जाही, अब उड़ी अनंत न जाही। उन्हें जल क्रीड़ा में इतना आनंद आ रहा है कि वे अब यहाँ से उड़कर कहीं और जाना नहीं चाहते। अनंत अर्थात कहीं और, कहीं भी जाना नहीं चाहते। उन्हें Mansrover के जल में खेलना इतना पसंद आ रहा है, मुक्त होकर मोती चुगना इतना पसंद आ रहा है कि वो यहाँ से कहीं नहीं जाना चाहते। आशय यह है कि प्रभु भक्त भक्ति में लीन होकर परम आनंद में लीन है। उसे इतना आनंद आ रहा है प्रभु की भक्ति करने में कि वो मुक्त होकर आनंद ले रहा है अपनी मुक्ति का, और वे इसे छोड़कर अब कहीं जाना नहीं चाहते। प्रभु भक्ति में भक्त इतने लीन हैं कि वो उस आनंद को छोड़कर कहीं जाना नहीं चाहते। दूसरी साखी, प्रेमी ढूंढत मैं फिरो, प्रेमी मिले ना कोई, प्रेमी को प्रेमी मिले, सब विष अमृत होई। शब्दार्थ, प्रेमी अर्थात प्रभु भक्त, विष अर्थात जहर। यहाँ पर विष का अर्थ हमारी वासनाओं, दुर्भावनाओं और हमारे पापों को, हमारे मन के अंतर्मन की गलत भावनाओं को कहा गया है। यहाँ कवि कहते हैं, प्रेमी ढूंढत मैं फिरो, अर्थात Kabirdas जी कहते हैं।
एक भक्त, एक साधक कहता है कि मैं किसी सच्चे प्रभु प्रेमी को खोजने निकला, प्रेमी ढूंढत मैं फिरो। भक्त कहता है, मैं किसी सच्चे प्रभु प्रेमी को खोजने निकला, प्रेमी मिले ना कोई, परंतु बहुत प्रयास करने पर भी मुझे कोई नहीं मिल सका। मुझे ऐसा कोई प्रेमी नहीं मिला जो प्रभु की भक्ति में लीन हो। प्रेमी को प्रेमी मिले, जब मुझे सच्चा प्रेमी मिला तो प्रेमी को प्रेमी मिले, अर्थात एक सच्चा भक्त जो अपनी ईश्वर की भक्ति में लीन हो। प्रेमी को प्रेमी मिले तो जब मुझे सच्चा भक्त मिला तो, सच्चा प्रेमी मिला तो सब विष अमृत होए, मेरे सब पाप पुण्य में बदल गए, वासनाएं नष्ट हो गई, दुर्भावनाएं समाप्त हो गई, मन में पवित्रता रूपी अमृत का संचार हो गया। सब विष, विष अर्थात यहाँ पर हमारी वासनाओं, दुर्भावनाओं और हमारे पापों से अर्थ है। सब विष अमृत होए, सब पाप पुण्य में बदल गए, वासनाएं नष्ट हो गई, दुर्भावनाएं समाप्त हो गई और मन में पवित्रता रूपी अमृत का संचार हो गया। तीसरी साखी, हस्ती चढ़िए ज्ञान को, सहज दुलीचा डारी, स्वान रूप संसार है, भूकन दे झक मारी। शब्दार्थ, हस्ती अर्थात हाथी, सहज अर्थात स्वाभाविक, दुलीचा अर्थात कालीन छोटा आसन, डारी अर्थात डालकर, स्वान अर्थात कुत्ता, झक मारना अर्थात मजबूर होना, वक्त बर्बाद करना। हस्ती चढ़िए ज्ञान को अर्थात Kabirdas साधकों को संबोधित करते हुए कहते हैं, हे साधकों, तुम ज्ञान रूपी हाथी पर सहज सहज दुलीचा डारी, सहज समाधि रूपी आसन बिछाकर निश्चिंता से चलते रहो। हस्ती चढ़िए ज्ञान को, सहज दुलीचा डारी, अर्थात तुम ज्ञान रूपी हाथी, हस्ती हाथी, चढ़िए ज्ञान को, तो ज्ञान रूपी हाथी पर सहज दुलीचा, दुलीचा अर्थात कालीन, सहज स्वाभाविक कालीन बिछाकर, आसन बिछाकर उस पर निश्चिंता से चलते रहो। स्वान रूप संसार है, ये संसार तो कुत्ते के समान है, स्वान अर्थात कुत्ता, कुत्ते के समान है संसार। भूकन दे झकमारी, जो हाथी को चलते देखकर व्यर्थ ही भोंकता रहता है। जब हाथी सड़क पर निकलता है तो कुत्ता उसके पीछे से चिल्लाता है, उसके सामने नहीं आता है। स्वान रूप संसार है, भूकन दे झक मारी, यह संसार तो कुत्ते के समान है, उससे तुम्हारा कुछ बिगड़ने वाला नहीं है। आशय यह है कि प्रभु भक्त को दुनिया की निंदा की परवाह किए बगैर साधना पथ पर बढ़ते चले जाना चाहिए।
एक प्रभु भक्त को, एक प्रभु साधक को दुनिया की निंदा की, दुनिया की बुराई की परवाह नहीं करना चाहिए। उसे अपनी भक्ति में लीन रहते हुए साधना के पथ पर आगे बढ़ते चले जाना चाहिए।